Hello everyone, welcome to competition career point. आज हम लोग jac board class 12 के लिए BMT से BMT से MCQ प्रश्न देखने वाले हैं, जिसका टॉपिक है परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन। क्या टॉपिक है? Permutation and combination. अब ये पार्ट टू है और पार्ट वन में भी आप थोड़ा सा मैं कंसेप्ट जो बताया हूँ उसको फॉलो कर लीजिएगा। ये आपका पार्ट टू है, क्या है बताओ? पार्ट टू। एक पार्ट अभी और आएगा, पार्ट थ्री भी आएगा, तो सारे के लीजिए आपका यहाँ से हंड्रेड परसेंट न्यूमेरिकल आने के आएंगे एग्जाम में। ओके, देखो फर्स्ट नंबर देखो, the value of ten P two. अब देखो इसका सबसे पहले फॉर्मूला जानिए। बेसिक फॉर्मूला क्या होता है? N P R. N P R को लिखते हैं एन का factorial by N minus R का फैक्टोरियल। ये सिंपल सा फॉर्मूला है, या आपको बुक में ऐसा भी देखने को मिलेगा, तो दोनों सही है, दिखने का तरीका है अलग अलग खाली। ओके, लेकिन मतलब एक ही है। अब देखो टेन पी टू दिया हुआ है, टेन का फैक्टोरियल कर लेंगे, टेन का फैक्टोरियल बाई, और देखो यहाँ पे एन का वैल्यू कितना है, टेन दिया हुआ, आर का वैल्यू टू, तो टेन माइनस टू कर देंगे, इस टाइप से फॉर्मूला बनेगा। अब देखो टेन का फैक्टोरियल बाई एट का फैक्टोरियल। अब क्या होगा बताओ, ये देखो टेन का फैक्टोरियल कहाँ तक जाएंगे, जो बड़ा होगा उसको एक्सपेंड कीजिए, टेन कहाँ तक जाएंगे, नाइन, एट तक रुक जाएंगे, नाइन, देखो एट आ गया, एट का फैक्टोरियल डिवाइडेड कितना होगा, एट का फैक्टोरियल, this is क्या हो गया कैंसिल, कितना आ जाएगा आंसर नाइन्टी आ जाएगा। क्या आ जाएगा, ऑप्शन बी देखो सही हो जाएगा। Okay, next two number seven P two, देखो फिर से है सेवन पी जीरो, इसका फॉर्मूला क्या होगा, सेवन का फैक्टोरियल, हाँ सॉरी सेवन का factorial minus seven minus zero का फैक्टोरियल। देखो सेवन का फैक्टोरियल बाई सेवन का फैक्टोरियल क्या हो जाएगा, वही कट के कैंसिल होके वन आ जाएगा, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। ओके, यहाँ पर देखिए कुछ याद रखिएगा, कुछ टर्म को आपको डायरेक्ट एग्जाम देखने मिलेंगे। देखो जीरो का फैक्टोरियल जो होता है वन होता है, और भी पूछा जाएगा किसी का भी, देखिए टू माइनस टू होगा, ये भी जीरो आ जाएगा, इसका भी वैल्यू आना आ जाएगा। और वन का फैक्टोरियल भी क्या होता है, वन का फैक्टोरियल वन होता है। ओके, थोड़ा याद रखने की कोशिश कीजिए। देखो यही आ गया जी-, जीरो का फैक्टोरियल, देखिए जीरो का फैक्टोरियल ऐसे लिखा रहेगा या जीरो का फैक्टोरियल ऐसे लिखा हुआ है, इसका वैल्यू वन, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट देखो फार्मूला पूछ दिया, N P R is equal to क्या हो जाएगा बताओ। देखो फार्मूला क्या है, ऑप्शन सी एन का factorial minus N minus R का फैक्टोरियल हो जाएगा। ओके, फाइव नंबर देखेंगे हम लोग, एन सी टेन। अब एन सी देखो यहाँ पर कॉम्बिनेशन का फॉर्मूला आ गया। देखिए कॉम्बिनेशन में एक कंसेप्ट क्या है, देखिए यहाँ पर एन सी आर का जो फॉर्मूला बनेगा ना, एन का फैक्टोरियल बाई आर का फैक्टोरियल, अब एन माइनस आर का फैक्टोरियल। ओके, ये इसको याद रखना आपको कॉम्बिनेशन में, एक इसको याद रखना, अगर एन सी आर वन है, okay, N C R one equal to N C R two है। ओके, तो यहाँ से जो फॉर्मूला बनेगा एन इक्वल टू जो होगा दोनों आर वन are to को ऐड कर दीजिए। ओके, इसको याद रखेंगे।
इसे याद रखेंगे। तो यहाँ पर यही सेम लगा हुआ कि एन सी टेन है और एन सी फोर दिया हुआ है, तो हम लोग क्या करेंगे, एन इक्वल टू क्या होता है बताओ, दिस प्लस दिस होता है, टेन प्लस फोर कर देंगे, क्या मैं फॉर्मूला बता चुका, तो एन के वैल्यू कितना आ गया बताओ, फोर्टीन आ जाएगा। कितना आ जाएगा, तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट सिक्स नंबर देखेंगे, if N P N P four equal to twelve into N P two then value of N. अब देखो सिंपल, देखो फिर से देखो कुछ नहीं करना है आप लोग को, बेसिक लगा देना, फार्मूला यूज कर देना है, आपका हंड्रेड परसेंट बन जाएगा। ओके देखो इसका फार्मूला क्या होगा, एन का factorial by N minus four का फैक्टोरियल, सिंपल है। और इसका ट्वेल्व टाइम्स है यहाँ पर एन का factorial minus N minus two का फैक्टोरियल। अब देखो देखो दिस दिस कैंसिल हो जाएगा, ये इधर भेज दीजिए। ओके तो एन माइनस टू का factorial by N minus four का फैक्टोरियल। ओके तो क्या हो जाएगा, ट्वेल्व एन माइनस टू, देखो इसको इससे हम लोग इसको एक्सपेंड कर सकते हैं, तो एन माइनस टू और क्या होगा एन माइनस थ्री, कहाँ तक जाके एन माइनस फोर तक जाके हम लोग एन माइनस फोर तक जाके हम लोग फैक्टोरियल में आपको कन्वर्ट हो जाएगा, तो दिस दिस कैंसिल हो जाएगा तो ट्वेल्व आ जाएगा। ओके अब जब इसको सॉल्व कीजिएगा, देखिए देखिए अगर इस सॉल्व भी करते हैं तो सॉल्व भी कर सकते हैं, नहीं तो मैं एक चीज़ बता रहा हूँ आपको कि देखिए एन के वैल्यू देखिए क्या यहाँ पर वैल्यू पुट करेंगे, देखिए आपको एन का भी वैल्यू निकालना है, इसमें कौन सा वैल्यू पुट करेंगे कि ये सेटिस्फाई कर जाएगा, या इसको सॉल्व भी कर सकते हैं स्प्लिटिंग मिडिल टर्म से इंटू करने के बाद। तो अब मैं बोलूँगा पुट कर लीजिए वैल्यू, देखिए माइनस तो होगा नहीं, माइनस नहीं होगा, देखो ये थ्री पुट करके देखो three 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 zero zero, ये भी नहीं होगा, माइनस थ्री भी तो होगा नहीं। अब सिक्स चेक करो, सिक्स माइनस टू और सिक्स माइनस थ्री कितना आ जाएगा, देखो फोर इंटू थ्री ट्वेल्व आ गया, माने कि आपका जो आंसर आने वाला है बताओ कितना, एन का वैल्यू कितना आ जाएगा, सिक्स हो जाएगा आंसर। लेकिन अगर बोलिएगा कि सॉल्व कैसे करेंगे सर, देखो यहाँ पर एन स्क्वायर और कितना आ जाएगा, इंटू कीजिएगा तो minus, minus three N minus two N और यहाँ plus six equal to twelve, solve कर दीजिए इसी को, कितना आ जाएगा फाइव एन और यहाँ कितना आएगा, ये प्लस जाके माइनस हो जाएगा, ये आ जाएगा। अब देखिए इसको बना दीजिए। ओके तो यहाँ पर देखेंगे हम लोग सॉल्व करेंगे इसको, तो कैसे सॉल्व करेंगे बताओ, माइनस सिक्स एन और plus one one N minus six equal to zero. देखो सॉल्व करेंगे इसको तो कितना होगा, एन माइनस सिक्स हो जाएगा और यहाँ पर एन प्लस वन हो जाएगा। ओके देखिए यहाँ पर एन के वैल्यू सिक्स आ जाएगा। ओके तो ये देखिए आपका जो आंसर जो होने वाला है क्या हो जाएगा, ऑप्शन, ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। ओके सेवन नंबर देखेंगे, numbers between hundred and thousand, कि आपको देखिए नंबर बिटवीन कितना नंबर पता करना है कि हंड्रेड और थाउजेंड के बीच में कितना नंबर फॉर्म करेगा, जिसका one two three four five six seven eight हो या नाइन तक कितना बनेगा। सबसे पहले देखिए मैं देखो सबसे पहले बेसिक बनाना है कि आपको कितना one two three four five six seven eight nine, nine बनाना है, तो नंबर कितना बनेगा, जो नंबर, नंबर ऑफ वेज बनेगा जो देखिए देखिए नाइन नाइन है, अब कितना कितना डिजिट बनाना है इसे हंड्रेड और थाउजेंड के बीच में कितना डिजिट होता है नंबर थ्री, तो एन पी थ्री हो जाएगा, मैंने ऑप्शन सी। या आपको एक सेकंड मेथड और बताता हूँ, देखिए नंबर ऑफ वेज निकालने का है, देखिए कितना तीन, वन टू थ्री। देखिए इस, इस बॉक्स को, इस बॉक्स को हम लोग कितना तरह से फिल कर सकते हैं बताओ, नाइन टाइप से, क्योंकि one two three four five six seven eight nine. फिर सेकंड बॉक्स को देखो, अगर किसी को एक फिलअप कर दिए तो बाद में नहीं फिलअप करेंगे, इसमें कितना एट टाइम, इसमें कितना सेवन। जब इसको सॉल्व कीजिएगा नाइन एट सेवन को तो आपका इसके इक्वल आ जाएगा। ओके, तो ये आपका आंसर हो जाएगा, माने कि नाइन पी थ्री हो जाएगा। Okay, eight number N P four six three से देखो फिर वही फॉर्मूला बन गया। देखो N P four equal to three sixty दिया हुआ है, इसका फॉर्मूला लगाइए एन का फैक्टोरियल और कितना आ जाएगा यहाँ बताओ, एन माइनस फोर का factorial equal to three sixty. लेकिन मैं बोलूँगा ऑप्शन से कीजिए, ऑप्शन से इसलिए करने, करने बोल रहा हूँ कि देखिए अगर ऑप्शन चेक कीजिएगा, देखिए तो एन का वैल्यू कभी भी, एन का वैल्यू कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता है। फिर देखिए ए नंबर, अब बी नंबर भी देखिए एन का वैल्यू क्या दिया है बताओ, माइनस सिक्स, ये भी नहीं हो सकता है। सी का वैल्यू देखेंगे एन का वैल्यू सिक्स, इसको चेक करते हैं। कैसे चेक करेंगे देखो यहाँ पर ये भी लगा सकते हैं मेथड, लेकिन थोड़ा लेंदी रहेगा, लेकिन आपको ये कीजिए चेक कीजिएगा। देखिए आप एन का वैल्यू कितना पुट कर दो सिक्स, और यहाँ पर कितना सिक्स और पी फोर, देखो सोल्व करते हैं इसको, देखो सिक्स का फैक्टोरियल और यहाँ पर सिक्स माइनस फोर मैंने टू का फैक्टोरियल सोल्व कर देंगे तो six five four into three into two, two का फैक्टोरियल बाई टू का फैक्टोरियल कैंसिल हो जाएगा। देखिए कितना आ जाएगा ये थर्टी इंटू ट्वेल्व कितना आ जाएगा थ्री सिक्सटी। देखिए थ्री सिक्सटी आ गया ना, आपको देखो थ्री सिक्सटी दिया हुआ था, माने कि एन का वैल्यू पक्का सी हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। ऑप्शन से कीजिए ज़्यादा ईजी रहेगा आप लोग के लिए। Nine number, if N C twelve equal to N C eight then N, देखिए फिर से आ गया। अगर देखिए N C R one equal to N C R two दिया हुआ है कॉम्बिनेशन में, तो एन जो का वैल्यू जो होगा आर वन प्लस क्या होगा, R one plus R two हो जाएगा। तो एन का वैल्यू देखो कितना दिया है, एन ही रहने दीजिए, आर वन कितना ट्वेल्व, यहाँ पर एट दिया हुआ, तो मैंने एन का वैल्यू कितना आएगा ट्वेंटी आ जाएगा। ओके, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखो ये सेवन का फैक्टोरियल इंटू फाइव फैक्टोरियल किसके इक्वल होगा, देखो सेवन का फैक्टोरियल को देखो हम लोग ऐसे भी सोल्व कर सकते हैं। देखो सेवन इंटू कहाँ तक जाएंगे, फाइव फैक्टोरियल जाएंगे, तो ये देखो फाइव फैक्टोरियल और फाइव फैक्टोरियल। अब देखो ये दोनों फाइव फैक्टोरियल हो गया, तो आप इसको फोर्टी टू इंटू कितना फाइव का फैक्टोरियल का होल स्क्वायर कर दीजिए। ओके, अब फाइव का फैक्टोरियल निकाल दीजिए, कैसे निकालते हैं, five into four into three into two into one. अब सोल्व कर देंगे कितना आएगा, forty two into sixty, sixty into कितना, देखिए twenty, twenty into six, twenty into कितना आ जाएगा, ट्वेंटी इंटू सिक्स, ओके, तो वन ट्वेंटी आ जाएगा। ओके, इसका होल स्क्वायर है।
ओके, अब इसका स्क्वायर कीजिएगा, देखिए कितना आएगा, ट्वेल्व का स्क्वायर वन फोर्टी फोर और डबल जीरो आ जाएगा। और जब इसको इंटू करते हैं यहाँ पर देखिए वन फोर फोर और फोर्टी टू से कितना आएगा, एट एट टू और कितना आ जाएगा, एट सॉरी सिक्स सिक्स, यहाँ पर भी सिक्सटीन है, सेवनटीन और यहाँ फाइव आ जाएगा, कितना आ जाएगा, एट फोर एट फोर और यहाँ पर कितना आ जाएगा, जीरो, इतना आ जाएगा। देखो कितना आएगा, सिक्स जीरो फोर एट और यहाँ पर डबल जीरो। क्या ऑप्शन देखने को मिल रहा है इसे देखो तो ऑप्शन एक भी नहीं, तो ऑप्शन डी हो जाएगा सही। Okay, eleven number, the value of seven P four. देखो सारे फार्मूले बेस पर ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सेवन का फैक्टोरियल और यहाँ पर सेवन माइनस फोर थ्री का फैक्टोरियल, सोल्व कर दीजिए, सेवन सिक्स फाइव फोर और कहाँ तक जाएंगे, थ्री फैक्टोरियल तक। ओके, यहाँ पर थ्री फैक्टोरियल है, ये क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा। देखिए ऑप्शन में आपको सेवन सिक्स फाइव फोर, देखो आंसर है ऑप्शन बी सही हो जा रहा है। ओके नेक्स्ट देखो ट्वेल्व नंबर देखो, ten C eight minus nine C seven. देखो सबसे पहले आपको बेसिक जानना होगा। बेसिक क्या, एन सी आर जो होता है, एन का फैक्टोरियल डिवाइडेड आर का फैक्टोरियल इंटू क्या होता है, एन माइनस आर का फैक्टोरियल। ये आपको बेसिक फॉर्मूला आना चाहिए तभी सॉल्व कर पाइएगा। ओके सॉल्व कीजिए फॉर्मूला पर इसको देखिए, टेन का फैक्टोरियल डिवाइडेड एट का फैक्टोरियल, ओके एट का फैक्टोरियल इंटू टेन में से एट जाएगा टू का फैक्टोरियल माइनस नाइन का फैक्टोरियल और यहाँ कितना आ जाएगा सेवन का फैक्टोरियल और कितना हो जाएगा इंटू टू का फैक्टोरियल। देखिए अब इसको देखिए तो सोल्व कर दिए। देखो टेन फैक्टोरियल से नाइन फैक्टोरियल जा सकते हैं ना, हाँ बिल्कुल जा सकते हैं। टेन इंटू नाइन का फैक्टोरियल माइनस नाइन का फैक्टोरियल, देखिए एट से सेवन जा सकते हैं ना, हाँ बिल्कुल जा सकते हैं। एट का फैक्टोरियल सेवन का फैक्टोरियल, ओके यहाँ पर टू का फैक्टोरियल सेवन का फैक्टोरियल इंटू टू का। जो प्रोसेस बताऊँ बहुत ईजी प्रोसेस है, आप इसको कॉमन निकालिए। देखिए ऊपर में नाइन का फैक्टोरियल कॉमन है, नीचे में देखो सेवन का फैक्टोरियल कॉमन है और टू का फैक्टोरियल कॉमन है, तो बचा क्या आपके पास, देखिए टेन बाई एट बचा है। टेन बाई एट यहाँ कितना हो जाए, सारे कॉमन निकल चुके हैं, तो यहाँ पर वन बाई वन बचेंगे। ओके अब देखो यहाँ पर सोल्व करेंगे हम लोग, नाइन का फैक्टोरियल सेवन का फैक्टोरियल इंटू टू का फैक्टोरियल, सोल्व करेंगे कितना आएगा बताओ, एट और टेन में से एट जाएगा, कितना आएगा, नाइन का फैक्टोरियल सेवन का फैक्टोरियल टू का फैक्टोरियल, कितना आ जाएगा two by eight. Okay solve कर दीजिए। देखो यहाँ पर हम लोग जा सकते हैं, यहाँ पर हम्म, देखो ये, ये देखो इसको हम लोग और सॉल्व कर लेंगे, सेवन का फैक्टोरियल इंटू देखो टू का फैक्टोरियल को तो टू इंटू वन लिख सकते हैं ना, और टू तो ही है, देखो टू टू कैंसिल हो जाएगा। क्या मैं इसको लिख सकता हूँ, देखो नाइन का फैक्टोरियल ठीक है, देखो सेवन फैक्टोरियल इंटू एट, इसको क्या लिख सकता हूँ आपको सेवन, यहाँ पर हम एट फैक्टोरियल लिख सकते हैं। कहने का मतलब क्या है कि nine factorial divided eight factorial हम लोग इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ओके, क्योंकि जानते हैं हम लोग कि जैसे, जैसे एट का फैक्टोरियल लिखना है मुझे तो क्या होगा, एट लिखेंगे और यहाँ पर सेवन का फैक्टोरियल, यही यहाँ पर इसका उल्टा लिखे हुए हैं। ओके, तो ये देखो ऑप्शन देखो नाइन का फैक्टोरियल और देखिए ऑप्शन अभी एक भी मिल नहीं रहा है, तो इसको हम लोग कॉम्बिनेशन फॉर्म में लिखेंगे, इस फॉर्मूला में लिखते हैं। देखो यहाँ पर देखो इसको हम लोग क्या एन लिख सकते हैं, एन सी, और देखो यहाँ पर जो लिखते हैं वैल्यू, यहाँ पर देखो इसको हम लोग अपने से लगा सकते हैं नहीं, इंटू वन का फैक्टोरियल, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये जो देखिए एन सी वन का वन का फैक्टोरियल वन होता है, तो नाइन सी हो जाएगा, कितना होगा नाइन सी, और सॉरी यहाँ पर जो होगा नाइन सी, और यहाँ पर क्या होगा देखो आर का वैल्यू कितना है एट दिया हुआ है, आर का वैल्यू कितना दिया हुआ एट, तो एट देखो यहाँ पर, अब वन, अब एन, एन में से एट जाएगा तो वन देखो आ गया, माने एन सी एट आ जाएगा, क्या आ जाएगा एन सी एट। ऑप्शन देखो, ऑप्शन बिल्कुल ये सही है। Okay next three number, eight boys can form a ring. देखो ये रिंग वाला है ना जो सर्कुलर केस होता है, मैं फॉर्मूला बताता हूँ। देखो नंबर ऑफ, हाँ, नंबर ऑफ वेज जो होगा इन सर्कुलर या रिंग में, इन रिंग केस में कितना होता है बताओ, एन माइनस वन का फैक्टोरियल। एन क्या है नंबर ऑफ वाई, तो वाई कितना है बताओ एट, तो एट माइनस वन कितना होगा सेवन का फैक्टोरियल हो जाएगा, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। ओके रिंग वाला याद फॉर्मूला रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन बने हैं एग्जाम में, अब बनेगा भी एग्जाम में। Number of way in ring, ring का मतलब सर्कुलर, सर्कल, सर्कुलर केस में, ओके एन माइनस वन का फैक्टोरियल होता है। Okay forty number, how many different arrangement can be made with Monday letter. देखो आपके पास जो दिया हुआ है मंडे दिया हुआ है, मंडे दिया हुआ है, मंडे में देखो कितना one two three four five six दिया हुआ है, तो नंबर ऑफ वे कितना हो जाएगा बताओ, नंबर ऑफ वे जो हो जाएगा कितना बताओ, सिक्स का फैक्टोरियल कितना हो जाएगा बताओ, सिक्स का फैक्टोरियल। देखो ऐसे सिक्स पी, देखो one two three four five six, six P six solve कीजिएगा तो क्या होगा सिक्स का factorial minus six minus six का फैक्टोरियल क्या हो जाएगा सिक्स का फैक्टोरियल, और यहाँ पर जीरो का फैक्टोरियल हो जाएगा। अब देखो सिक्स का फैक्टोरियल, हाँ, और वन जीरो फैक्टोरियल वन होता है, तो इसलिए हम लोग सिक्स फैक्टोरियल हो जाएगा। या आप ऐसे भी सॉल्व कर सकते हो, डायरेक्ट भी बोल सकते हो कि देखो, बॉक्स वाला system one two three four five six, ये देखो यहाँ पर कितना वन टू, यहाँ सिक्स में से भर सकते हैं, इसको फाइव पावर से, इसको फोर थ्री, यहाँ पर टू वन। इसको हम जब सॉल्व करेंगे तो नंबर ऑफ वे जो हो जाएगा, नंबर ऑफ वे जो हो जाएगा कितना होगा six into five into four into three into two into one, कहने मतलब सिक्स का फैक्टोरियल ये है। ओके तो ऑप्शन देखिए, ऑप्शन आपका बिल्कुल ऐसा ही हो जाएगा सिक्स का factorial. Next fifty number, four person go in the railway station compartment having ten seat है, उसके ऊपर टेन सीट है लेकिन फोर पर्सन को उसको कंपार्टमेंट में हाँ, how many ways they are may be occupied the seat. Okay देखो सिंपल सा मैं बता रहा हूँ ना, देखिए सिंपल सा नंबर ऑफ जो है वेज जो हो जाएगा कितना आ जाएगा बताओ। देखो टोटल टेन पर्सन है, ओके टेन पर्सन है, उसको कितना तरह से भरना है बताओ, चार टाइप से, टेन पी फोर हो जाएगा, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। या आप ऐसे भी सकते हैं, और मैं देखिए बॉक्स वाला सिस्टम कीजिए, आपको चार लोग हैं और टोटल टेन सीट है। ओके तो इसको कितना से बढ़ाते हैं, टेन टाइम से, इसको नाइन टाइम से, इसको एट, इसको सेवन, तो इसको सॉल्व कीजिएगा तो कितना आएगा बताओ, ten into nine into seven into Okay, ten nine eight seven. तो इसको हम क्या लिख सकते हैं बताओ, इसको हम लोग लिख सकते हैं कितना बताओ, इसको हम लोग लिख सकते हैं, हम्म, ये जो वैल्यू हो जाएगा कितना, ten ten P four. Okay, last देखिए सिक्सटी नंबर, ये पार्ट टू का लास्ट है। अब पार्ट थ्री में आपको और भी वर्ड प्रॉब्लम देखने को मिलेंगे, तो तब तक थोड़ा सा वेट कीजिएगा एक, ओके, तब तक आपको मिल जाएगा वो भी। तब उसके बाद सेट थ्योरी का सेकेंड पार्ट मिल जाएगा और एक है जीपी का आपको पूरा मिल जाएगा। तो आपका पूरा, पूरा का पूरा आपको जो भी BMT का सिलेबस था फर्स्ट टर्म के लिए आपको कंप्लीट करा कर हो जाएगा। अब साथ में सेट सोल्यूशन तो आपको करा, करा दिया गया है पहले ही। ओके, देखो N C R is equal to क्या होगा फॉर्मूला बताओ, एन का फैक्टर, हाँ ऑप्शन ऐसे ही हो जाएगा। ओके, ये सारे फार्मूला और जो भी कंसेप्ट था आपको मिल गए हैं, तो थोड़ा प्रैक्टिस कीजिए, आप लोग को BMT में हंड्रेड परसेंट मार्क्स आएंगे। Okay, thank you so much for watching my video.